व्लुट्ट व्लुट्ट गारेन वाला पर्ट जिसकें देड़ वन धूचेप्टर इंचुट है मेट्रिक्स एन डिक्रिमिनेंट तो इसमें से जो फर्स पाट है मेट्रिक्स सबसे पहले है डेपिनेशन ओप मेट्रिक्स कि किसी मेट्रिस पी डेपिनेशन क्या है मेट्रिक्स इज रेक पेंगलोर आरेंग है और नंबर और एलिमेंट इन स्पेसिवाइड रो और पॉलम मैट्रिक्स नंबर का या एलिमेंट का एक रेक्टेंगुलर अर्रेजमेंट है यह नंबर रो में और पॉलम के अंदर अर्रेज रहते हैं इन सब को मिलाने पर एक रेक्टेंगर बन रहा है तो यह जो अर्रेजमेंट है इस अर्रेजमेंट को मैट्रेस कहते हैं और इसको इस ब्रेकेट से रेप्रेजेंट करते हैं लेप्ट्री रेट लाइन्स को रो करते हैं अप्टू डाउन लाइन्स को कॉलम करते हैं यहाँ देखें टोटल फ्री रो है तो इसको फ्रस रो आरवन सेकंड रो आर्टू थर्ड रो रड़ी यहां हैं फो कोलंब है मैं मैं किसा भी मेंट्रीज को कहें यह यह और आम रिब्रेजेंट करता है ज है और सब्सक्राऊ कर oh देखे, A and J, आई रोको रिप्रेटेट कर रहा है, J कोलम को रिप्रेटेट कर रहा है A11, फर्स्ट रो, एंड फर्स्ट कोलम पहला वाला वन रोको रिप्रेटेट कर रहा है, सेकंड वाला वन कोलम को रिप्रेटेट कर रहा है A12, फर्स्ट रो, सेकंड कोलम 1st row, 2nd column A13 1st row, 3rd column A21 2nd row, 1st column 2nd row, 2nd column 2nd row, 3rd column 3rd row, 1st column 3rd row, 2nd column and 3rd row, 3rd column Next point is 1st point के matrix की definition होगे, 2nd matrix को Aij form में represent करते है 3rd order of matrix किसी भी matrix का अगरा को order निकालना है तो उसको row into column की form में लिखते है किसी matrix का order का मतलब होता है उसमें कितनी row है और कितने column है इसको into की form में लिखते है यहांसे देखिए इस matrix में 3 row है और 3 column है इसका मतलब इस matrix का order होगे है 3 into 3 पहला वाला number number of row को represent करेगा second order number number of column को represent करेगा next point इसके अंदर number of element in a matrix किसी matrix में total number of element इतने है तो उसकी row और column को multiply कर दीजे number of row और number of column को multiply कर दीजे देखिए 3 row है 3 column है इसका मतलब इस matrix में total 9 element है 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 total number of element 9 है matrix की definition clear matrix को किस पॉम में represent करते है A.I.D.Pom में represent करते है किसी matrix का order को किस से represent किया जाता है number of row into number of column से किसी matrix में number of element कितने होते है number of row into number of column इनको multiply करने पर जो answer हैगा उतने matrix में element होगे अब इनसे इन पर वेसे कुछा जाता है एक नंबर का in a matrix if number of element 24 then find possible एक मेट्रिस में total 24 element है बतो किस किस order की मेट्रिस हो सकती है देखिए यहां number of element निकालने का मतलब हो गया row into column और row into column उसके order को represent करता है जहां आपको n की value 24 दे रिखिए तो n की value 24 है इसका मतलब है नंबर और row number of column को इंटू करने पर 24 आना चाहिए तो ऐसे दो नंबर बताओ जिनको multiply करने पर 24 आ रहा हो तो देखिए यहां पे वन इंटू 24 24 इंटू 1 24 इंटू 24 इंटू 24 है उसका मतलब हो कि इसमें number of row 24 और number of column बनो यह row one है पर column केतने 24 12 x 2, 2 x 12, 6 x 4, 4 x 6, 3 x 8, 8 x 3, तो इस तरह से यह total इसके possible order है, इन इन order की matrix बन सकती है, जिसमें number of element कितने 24 है, एक और example देखे हैं, एक matrix है, जिसमें number of element type है, तो बतो किस-किस order की matrix बन सकती है, तो इससे दो number बतो, इनको multiply करने में 5 आ रहा हो, तो 1 into 5, या 5 into 1, इसके दो यह order possible है, या तो 1 into 5 की matrix बन सकती है, या 5 into 1 की matrix बन सकती है, जो next time है, आपको एक matrix find करने है, find a matrix, a equal to a ij of 3 into 2 order, such that a ij equal to i plus data whole square, जिसमें आपको एक matrix find करने के लिए पूछे के और उसका order दे रखा होगा, और साथ में इसके element की बीच में क्या है, कि a ij का मतलब है, i plus j का one square, तो सबसे पहले आपको क्या करने है, ऐसे किस्टो में, जो matrix का order given है, 3 into 2, उस order को देखते होए, matrix को open कर देजे, कि इसमें 3 तो रों होने चाहिए, 2 column होने चाहिए, a 1 1, a 1 2, a 2 1, a 2 2, a 3 1, a 3 2, 3 रों है, 2 column, open कर देखे, अब जो आपको रिलेशन दिरेखा है, a i j, i plus j का one square, इस डिलेशन के अंदर, a 1 1, i को भी 1, और j को भी 1, तो आंसरा के फोट, a 1 2 निकालने के लिए, i को 1 पुट करेंगे, j को 2 पुट करेंगे, तो आंसरा के नहीं, a 2 1 पाइंड करने के लिए, i को 2, j को 1, नहीं, a 2 2 पाइंड करने लिए, i को 2, j को 2, 16, a 3 1 पाइंड करने लिए, i को 3, j को 1, 16, और लास्ट a 3 2 पाइंड करने के लिए, i को 3, j को 2, तो आंसर इस 45, तो मेर्टिस के फाइंड भी, a 1 1 की वेल्यू, 4, a 1 2 की वेल्यू, 9, a 2 1 की वेल्यू, 9, 16, 16, and this is 25, वो मेर्टिस फाइंड करने के लिए. नस्ट दोगाइंड सकते हैं अजर, उकल मेर्टिस, उकल मेर्टिस, 2 मेर्टिस और उकल मेर्टिस, if their order are same and their corresponding element are equal two matrix are equal matrix if their order are same and their corresponding element are equal two matrix are equal matrix if their order are same and their corresponding element are equal आपको एक matrix दिरकी ए X, Y, Z, T second matrix B 1, 2, 3, 4 देखि दोनों का order देखिए दोनों का order 2 x 2 है इसका order भी 2 x 2 है इसका order भी 2 x 2 है और आपको एक गियोन है कि दोनों matrix equal है A equal to B X, Y, Z, T 1, 2, 3, 4 दोनों comparing करूँ comparing देखिए गया रहे X equal to 1 Y equal to 2 Z equal to 3 T equal to 4 अब इसे related question कैसे पुझे जाता है If 2 x plus y X into y A plus B A minus B is equal to 3, 1 5, 1 की इक्वाल है Then find X, Y, A and B इनकी value point इसे आपको given है कि ये दो मेंट्रिस equal है तो बतर ये X की value Y की value A की value B की value क्या होगी दोनों order पन compare करें First number को first number की equal करें तो 2 x plus y equal to 3 थर्ड नम्बर थर्ड नम्बर की इक्वाल तो X, Y equal to होगया 1 Same इसी तरह से Second number A plus B Equal to 5 A minus B equal to 1 यान देखिए X, Y में दो equation आगाई यहां A और B में दो equation होगई इन दोनों को स्वाल करें B से B cancel A और A to A इस इस 6 तो A इपको आँगे 3 A की value 3 यहां पनाट है तो 3 plus B equal to 5 तो B cancel होगे 2 ये तो A और B cancel होगे Now इस equation से ये की value रिकाल रहा हो 3 minus 2x तो equation के अगी 3x minus 2x square equal to 1 तो 2x square minus 3x plus 1 equal to 0 अगर इसके स्प्रिटिक रहते हैं तो 2x minus 2x minus x plus 1 equal to 0 2x common x minus 1 minus 1 common x minus 1 तो दिखिए आपे x minus 1 common 2x minus 1 equal to 0 तो x के दो आपे 1 and half अगर मैं x value 1 लेता हूं x value 1 लेता हूं x value 1 लेता हूं xy equal to 1 है x value 1 कौन सब पोसीबल है x equal to 1 y equal to 1 x equal to half y equal to 2 next point अगर इसमें देखिए इसकी पर बेस्टिक किष्ण ओर लेता है what value of x and y matrices a equal to x 3x y 0 b equal to 1 1 1 0 may be equal x और y की किस value की लिए दोनु matrices से equal हो सकती है तो यहां देखिए अगर पर इस दोनु matrices को equal लेके चले a equal to b x 3x y 0 1 1 1 0 combine केजिए परशको परसके equal to x equal to कितना है 1 y equal to 1 लेकिन यहां देखिए यहां भी x 3 प्रम है और यहां कि में comparing करता हूं इस बन से तो x 3 value आए 1 by 3 इसका मत्तब क्या हुआ अगर मैं x 2 value 1 लेके चलता हूं तो यह वारा result satisfy नहीं होगा और यहां से x 2 value 1 by 3 लेके चलता हूं तो यह वारा result satisfy नहीं होगा एक ही matrix में comparing करने पर x की अलगले value आ रही है unique value नहीं आ रही है इसका मत्तब क्या हुआ no value of x where both matrices may be equal it means x और y की इसी कोई value नहीं है जहां यह कह सकते कि दोनों matrix है equal matrix है now next one जो आता है type of matrix matrix के type के अंदर सबसे पहला जो type आता है row matrix first point row matrix a matrix is called row matrix if in which only one row अगर किसी matrix में एक ही row है तो उस matrix को row matrix करते है for example one, two, three, m देखिया एक ही row है इसका मतलब this is the row matrix तो इसका order कितना होगा row तो यह कोई column किते होए one, two, three, m column है इसका मतलब इसका order होगा one and two m तो row matrix वो matrix है जिसमें कर एक ही row होती है column कितने भी हो सकते है उस matrix को row matrix करते है second अचा है column matrix निमसेख लिए रहा column matrix a matrix in which only one column जिसमें एक ही column है उसे column matrix करते है for example one, two, three, m जिसमें यहां एक ही column हो लेकिन इसमें रो कितनी है one, two, three, m तो इसका order होगा n into one तो एससे matrix जिसमें जिसमें एक ही column हो उससे column matrix करते है next को रहता है square matrix important है कोई भी matrix square matrix का होती है if number of row equal to number of column अगर किसी matrix में जितनी row है उतने column है तो उस matrix को square matrix करते है for example एक matrix ले रहे है जिसमें row भी 3 है और column भी 3 है तो इसका order होगा 3 into 3 तो यहां element क्या होगे a11, a12, a13, a21, a22, a23, a31, a32, a33 यह जो square matrix है इस square matrix के अंदर first number से last number को मिलाने वारे जो line होती है इससे principal टैक्नोल करते है इससे principal टैक्नोल करते है और इनकी जो element का sum होता है a11, a22, a33 इससे उस मेंट्रिस का trace कहते है trace of matrices जिस मेंट्रिस में जितनी रोहों उतने कोलमों उससे square matrix कहते है square matrix में परस्ट नंबर से last number को मिलाने वारे जो line होती है जिसमें row, number, column के element सेम होते है a11, a22, a33 इससे principal टैक्नोल करते है और इनकी element का जो सम होता है उससे उस मेंट्रिस का trace करते है तो एक नमर का क्यूस्म पूचा जा सकते है आपको कोई सिवीक matrix given है square matrix उस मेंट्रिस का trace find की दिए तो उसके जो diagonal वाले element है उनका सम करने पर जो result आएगा वोई उस मेंट्रिस का trace होगा diagonal matrix any square matrix is diagonal matrix a square matrix इस डाइगनोल मेंट्रिक्स इप एए आई जे इकवल टू जीरो इन विच आई नोट इकवल टू जे उस मेंट्रिस के वो सारे नमबर जीरो हो जा है जिसमें आई और जे की में भी इकवल नहीं है तो यहां देखिए इसमें वर्मान आई और जे इकवल है फूटू आई और जे इकवल है फ्रीट आई और जे इकवल है लेकिन बाकि के सारे वन्वंट क्या होने का है Gang इसका मतलब है कि यह डाइग्वन वाली एलिमेंट है है बाइग्वन वाली इसके जी रो है नो चल्य मैट्रीश एक डियाग्वनINKS एक डियाग्वन मेट्रीकस कर दूँ हison सिकेलर मेट्रीकस एक A11, A22, A33, इनकी value किसी constant की equal हो जाए, किसी scalar value की equal हो जाए, तिनों value अगर सेम हो जाती है, तो उस matrix को scalar matrix करते हैं, तो यह होगे A equal to K00, 0K00, 0K, this is the scalar matrix. तो scalar matrix में डाइनोल वाले सारे element अगर सेम हो जाते हैं, तो उस matrix को scalar matrix करेंगे, नेस्ट भी important आता है, identity matrix, इसको unit matrix भी करते हैं, अगर K की value 1 हो जाए, इस diagonal matrix के अदर K की value 1 हो जाए, तो उससे identity matrix करते हैं, जिससे I से represent करते हैं, 100, 010, 001, चुकि इसका order 3 into 3 है, तो इसको I 3 भी लिखते हैं, अगर आपको second order की लिखनी है, तो उसको उसको के 1001, 2 into 2 order 3, जिससे लिखो कि I 2, बहुत important है, identity matrix, 7, null matrix, null matrix, null matrix को 0 matrix भी कहते हैं, अगर किसी matrix के, सारे element 0 हो जाए, AIJ equal to 0, तो उसे null matrix कहते हैं, 0, 0, 0, all element equal to 0, और इसको 0 से represent करते हैं, और भी matrix किसी में टाइप है, देखें, एक पैपोर देखें, एक matrix है, A, AIJ, means, A11, A12, A13, A21, A22, A23, A31, A32, A33, जाब से देखना, ये तो तीनों नम्बर है, इस triangle के अंदर, इसमें AI वाला नम्बर जैसे बढ़ा है, और इस triangle के तीनों नम्बर है, इसमें AI वाला नम्बर जैसे छोटा है, if AIJ equal to 0, in AI greater than J, and AIJ equal to 0, in which AI less than J, दो चीज़ दिखेंगें, AI greater than J, वो सारे नम्बर 0 हो जाए, means, A11, A12, A13, 0, 0, 0, A22, A23, A33, नेचे वाले triangle के सारे element अगर 0 हो रहे हैं, इस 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 अपर triangle matrix, उस matrix को अपर triangle matrix करते हैं, और इसमें देखो, वो सारे element 0, इसमें AI less than 0, आपर वाले triangle के तिनो element 0 हो रहे हैं, तो इस इस जोबर triangle matrix, तो इस हैं, उस सकते हैं, आपर वहे हैं, आपर ट्वार आपर, आपर आपर सब दिखो, लिए सिखो रहे हैं, को रहे हैं, समय सकते हैं, आपर आपर दो चरापर यह CA Kaf मत्रिक, now, next point, addition of 2-मattrक, एडिशन और मैट्रेक्स आपको टू मैट्रेक्स को एड़ करना तो सबस्तर पहले बाद जया रगना कि उन दोनों मेट्रेक्स का ओर्डर सेम होना चाहिए एडिशन साथ में इसको सब्टेक्शन भी ले लेते हैं एडिशन और सब्सक्राइब है अपके सब्सक्राइब है अजिए अडिशन और सब्सक्राइब है इप दियर ओडर आर सेम पाहली कंदिशन नहीं देखनी है कि उनका ओडर सेम होना चाहिए और पिर एदे इंट सब्रेट कैसे करते हैं और इते हमको आपको टू मेट्रीस गिवन है एगिवन है 1 2 3 4 बी गिवन है माइनस 1 0 माइनस 3 2 आपको इन दुरू मेट्रीस को एड़ करना है तो देखिए यहां इनका ओडर सेम आरा नहीं आ रहा है 1 2 3 4 2 इंटू टू अडर की मेट्रीस है अब देखिए एड कैसे करते हैं करैस्पंडिंग ज़ेमेंट वर्स नंबर में फर्स नंबर को हैड़ गरूए सिकérieur सेकर अंसेट б हो ठाट यअज फड़क嗑 वी इसमेट्रीस का फिर्च नंबर याइन इसकाißt वन्हस वन्हसर ए तो 1-10 अ इसका मइन-1 जिरो थो 2 और जिरो पूर अपको को पॉर में पहोड़ु ओंड करेंगे तो 6, इसा है करैंछे के मैंस चर्णा राष्ण काल यह माइनस करते हि मालस क्था लेकी ते लेकर अर्टीव mol2 मैंनस प्लक करना टो माइनस माइनस प्लस 3 में से 3 तो 6 होगी है कि माइनस माइनस प्लस 3 ए 3 6 4 माइनस 2 2 तो इस तरह से एडिशन एंट सब्रेक्शन करने के लिए सबसे पहले आपके देखना है कि उन मेंट्रिस का ओडर सेम होना चाहिए और एड़र सब्रेट कैसे करते हैं जो पी उनका क्रेस्पोर्णिंग भीडर उनई को सब्रेट करना है नाौ नेक्स्ट पवट्र अता है स्केलर मल्टिप्लेशन ओपं मेंट्रिस म्लाइच अप्य मेंट्रिस ऑड़र स्केलर मल्टिपिकेशन आपको एक मैट्रिक्स बाइट स्केलर आपको एक मैट्रिक्स की वाल है एक वर्न टू थ्री पूर और इस मैट्रिक्स को आपको थ्री से मल्टिप्लाई करना है इस मैट्रिक्स को किसी नंबर से इंटू करना होता है इस मैट्रिक्स की सब्सक्राइब को उस नंबर से मल्टिप्लाई करना देए आपको सबसुत है त्री को 1 साइश नो करें ट्री प्री फर्ट प्रीश से करें एंके'd 2 से करें ट्री ट्रीपिले गण later Ц locking up को आए जिए को मौनिल प्री मेर्टेशनों मेट्रेक्स तो सबसर पहले कंडिशन इसमें क्या देखने हैं आपको एक मेट्रेस किवन ए ए सेकर मेट्रेस आपको गिवन ए इसका ओर्र गिवन है ए इन्टूबी इसका ओर्र गिवन of two matrix is possible if number of column of A matrix is equal to number of row of B matrix देखिए अब है यहां number of column कितने बी है यहां number of row कितनी है अगर पहले मैट्रिस में जितने column है उतनी दूसरे मैट्रिस में row है तो इन दोनों मैट्रिस का मुल्टिप्लाइब पॉसिबल है तो एक नमरा कि पूचा जा सकता है आपको एक मैट्रिस एदेदी एक मैट्रिस बी पूचे के कि क्या एउन पी का मल्टिप्लाइब क्या है क्या थ dual क्या होगा तो देखिए को मृट्प्लाइब करते हैं कर क्या सबसे पहले है कि पहली मैट्रिस में नुंबरोर और और रोग के बराबर होना ँदयें और इनको multiply करने पर जो matrix आएगी उसका order क्या होगा इसकी row और इसके column A into C and order of the result is number of row A matrix into number of column of B matrix means C का order क्या होगा A into C A क्या है number of row of A matrix C क्या है number of column of B matrix तो पैसे चीए कि इतनी है कि उनका multiply possible है या नहीं है possible कब होगा जब value matrix में number of column दूसरी matrix के number of row के एक और होगा और multiply करने के जो matrix आएगी उसका order क्या होगा A into C A क्या है या पर? फर्स matrix में number of row और C क्या है? second matrix में number of column इसको एक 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 जम्पल से समझते हैं दिखें A matrix गीवन है 1, 2, 3, 4, 5, 6 B matrix गीवन है minus 1, 0, 7, 3, 5, minus 2 आप से इतर में पूचेंगे क्या A और B का multiply possible है? क्या B और A का multiply possible है? multiply possible है तो बतो जो multiply करने पर matrix आएगी उसका result क्या होगा? वो matrix क्या होगी? और उस matrix का order क्या होगा? तो यहाँ देखें A का order कितना है? 2 into 3 है इसका order कितना है? 3 into 2 है तो यहाँ कर मैं A matrix को put करूँ 1, 2, 3, 4, 5, 6 जिसका order 2 into 3 है B matrix को minus 1, 0, 7 3, 5, minus 2 जिसका order 3 into 2 है इसमें देखें क्योंच कितना है? 3, इसमें row कितना है? 3, multiply possible है तो multiply करेंगे तो किस order की matrix बनेगी? 2 into 2 सेम इसी नेख से यहाँ देखिए यहाँ पहले 2 matrix को put करेंगे minus 1, 0, 7, 3, 5, minus 2 फिर A matrix को 1, 2, 3, 4, 5, 6 इसका order है 3 into 2 इसका यहाँ 2 into 3 तो इनका भी multiply possible है क्यों की देखो है अपने? इसमें column 2 है और row 2 है तो इसमें multiply possible है तो multiply करने पर किस order की matrix बनेगी? इसमें 3 into 3 की बनेगी 3 into 3 और यहाँ पर 2 into 2 अब multiply कैसे करते हैं? तो matrix के दर multiply याद करने के लिए एक तरीका याद कर दो row row के multiply करते हैं means row को column से multiply करते हैं देखें, जावाला नूमर होता है? A11 A11 को पर क्या बहुता है? 1st row और 1st column मतलब मेरो यहाँ से तो 1st row लेनी है और यह से 1st column लेना है और यह करेस्पोर्टिंग element को multiply करना है 1 को multiply करेंगे minus 1 से, तो minus 1 2 को multiply करेंगे 0 से, तो 0 और 3 को multiply करेंगे 7 से, तो 21 corresponding element पहली row के और पहले column के corresponding element, 1st element को 1st से 2nd को 2nd से, 3rd को 3rd से और उनको 8 करेंगे तो इस matrix का पहला number आएगा A12 first row second column अब तो first row लेंगे और इसका second column लेंगे 1 को 3 से करेंगे 3 2 को 5 से करेंगे 10 3 को minus 2 से करेंगे minus 6 तो जाएगे A12 इसी तरह से A21 second row first column second row 4, 5, 6 है और first column minus 1, 0, 7 है तो 4 को minus 1 से, minus 4 5 को 0 से, 0 6 को 7 से, 42 और इसी तरह क्या बचा A22 second row second column इस second row second column 4 को 3 से, 12 5 को 5 से, 25 6 को minus 2 से, minus 12 तो answer कितना हो गया this is 20 30 7 44, 42 में से 4 करें 28 12 में से, 25 ये में से, 25 ये में से, A और B को मुल्TIPLY करने करेंगे इसी तरह इसमें देखो A11 1st row and 1st column 1, minus 1 को 1 से, minus 1 3 को 4 से, 12 A12 minus 1 को 2 से, minus 2 5 को 3 से, 50 A13 A13 minus 1 को 3 से, minus 3 6 को 3 से, 80 पर आता कि A21 A22 A23 2nd row परस कोलम 0 को 1 से, 0 20 0 25 0 30 0 को 1 से, 0 5 को 4 से, 40 0 को 2 से, 0 5 को 5 से, 45 0 को 3 से, 0 5 को 6 से, 30 पर आता 3 गोल, A31 A32 A33 ये में समझने के लिए दिख रहा हूं आप कोनी एक लाइस के अंदर A11 वगर है 7 को 1 से करेंगे 7 minus 2 को परते करेंगे minus 1 7 को 2 से, 14 minus 2 को 5 से, 10 7 को 3 से, 21 और इस वगर तो देखे, रिएट क्या है इस इस 11 इस इस 15 इस 15 20 25 30 minus 1 4 and इस इस 9 3 इंटू 3 ओर की मेट्रेस इस तरह से, आप 2 मेट्रेस को मल्टिप्लाई का सकते हैं अजिए, आपके, NCRT की जो 3.1 एक साइज है उसमें एक क्यूशन गीए है, how many matrix are possible how many matrices are possible of order 3 into 3 in which each element are from 0 and 1 0 and 1 this is a permutation combinational based question 1 coin toss 2 case head and tail 2 time toss 2 into 2 4 case 5 time toss 2 into 2 2 into 2 2 into 2 2 to power 5 32 case in which matrix order 3 into 3 which means how many elements of line 2 this is this is every element entry 0 or 1 which means this is that every place comes to 2 2 case or 0 or 1 this is total 9 place this is number of matrices 9 512 512 matrix possible is about student the answer 3 point 1 3 1 2 1 2 1 1 1 1 2 1 1 1 2 2 1 2 2 1 2 2 1 2 2 2 2 2 2 2 2 1